Students, good morning and welcome to class 3rd maths. Today we do 12.2 exercise. First question, convert the following into meters. जो गिवन हमें वैल्यू है इसको मीटर्स में कन्वर्ट करना है। तो किलोमीटर हमें दे रखा है, इसको मीटर में करेंगे, यानी बड़ी यूनिट को छोटी में चेंज करना है तो हम मल्टीप्लाई करेंगे। तो one kilometre is equal to thousand metres, ठीक है। तो फाइव किलोमीटर का आंसर निकालने के लिए हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे, फाइव मल्टीप्लाई बाय थाउजेंड। तो मैं आपको बहुत इजी मेथड बता रही हूँ। फाइव वन जा फाइव और पीछे थ्री जीरोज़ है, वो थ्री ज़ीरो ऐसे कैसे लगा देंगे, तो ये हमारे मीटर में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। So easy. The next question, nine kilometre and one hundred ten metre. तो पहले हम नाइन किलोमीटर को चेंज करेंगे। पहले लिखेंगे one kilometre equal to thousand metres, ठीक है। Then nine kilometre equal to nine multiply by thousand. Answer क्या आया, नाइन थाउजेंड मीटर। ये तो नाइन किलोमीटर का हुआ। अब हमें और मीटर दे रखा है अलग से, तो इसको हम ऐड करेंगे। तो वन हंड्रेड टेन को जो हमारा आंसर आया उसमें प्लस कर देंगे, तो नाइन थाउजेंड में प्लस करा तो आंसर आएगा nine thousand one hundred ten metre. कैसे किया देखो इधर रफ में, नाइन थाउजेंड है, ठीक है आंसर, फिर वन हंड्रेड टेन है, इसको ऐड करेंगे तो one zero plus zero zero one और ज़ीरो वन ज़ीरो वन वन और नाइन, तो ये इसका मीटर में आंसर हो गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन थोड़ा सा डिफरेंट है, ज़्यादा नहीं है। One kilometre equal to thousand metre. सबसे पहले तो ये लाइन आपको याद होनी ही चाहिए। फिर सेवन किलोमीटर को चेंज करना है तो seven kilometre equal to seven multiply by thousand, तो सेवन वन जा सेवन और थ्री ज़ीरो, तो ये हो गए सेवन थाउजेंड मीटर। अब फोर मीटर भी हमें दे रखा है, तो सेवन थाउजेंड पहले हमने आंसर लिख लिया, इसमें हम जो मीटर दे रखा है उसको ऐड करेंगे तो क्या आ जाएगा सेवन थाउजेंड फोर मीटर। इसको मैंने थोड़ा सा अलग बताया, वो क्यों बताया देखो, एडिशन कैसे करना है। सेवन थाउजेंड तो हमने लिख लिया, अब ये फोर है, बच्चे इसको लिखने में गलत करते हैं। तो students look here that we will write it from back side, पीछे से ही हमें राइट करना है। जैसे मैं क्लास में आपको समझाती थी ना, बैक साइड से, राइट हैंड साइड से हमें राइट करना है, ठीक है। तो हमारा आंसर बिल्कुल करेक्ट होगा फोर ज़ीरो ज़ीरो सेवन। कुछ बच्चे इसको यहाँ लिख देते हैं तो आंसर रॉन्ग हो जाता है, बस यही है इसमें थोड़ा सा डिफरेंस जो मैंने बोला वो यही है, ठीक है। So do all the sums of this question and practice it in rough, then do in fair. Thank you.